मतलब थो मारी मार मार के खाल उडादी मंगर उगाड उगाड के दिखाऊ हैं नोलिए एक लीड़ी उपडरी यहीं से आप लोगों के सामने देशी गव माता की उन्हें छत्रा कुल को सुसोभित करने वालों ने गव माताओं के लिए बहन बेटियों के लिए दाराम के लिए समाज के लिए क्या दिया क्या रक्षा की उन्होंने आज इनकी गाथाएं गाई जाती हैं बोल देशी गव माता की हाँ हाँ इसे दुरियों गहने मही पालने आए इसे जुरियों धन मही पालने पशे जमकी गेरे लई गई आए इसे जुरियों धन मही पालने पशे जमकी गेरे लई गई गई आए दोहली पीली निल्ली काली पकडेलिया गव वोका पाली अजमकी पकडेलिया गव पाली महारे बदने की उडे गई लाली महारे बदने की उडे गई लाली पीली हात जाई छोटे दरमे की चालने गया खुलका पलके रवैया एदी पाशी चवाइबो तुस्या देल लई गई गई आओ से दुरीयो दाने मही माले मही चिमे की घेर लई गई गई आ एदी पाशी चिमे की घेर लई गई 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 आ है पाली सोच मने के अंदरे आरी वे सोच मने के अंदरे चिंत्या हो गई तने के अंदरे हो डी आगई चने के अंदरे हो डी आगई चने के अंदरे हां भारी मारे उडाती खाल ने करपाली बही आ दाई आगई आ यही पसी चमकी घेर लई गई गई आवों से बोली यो धने मही पाल में पसी चमकी घेर लई गई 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 आए मलक कराक है शब पैदाया माले दे राखे सब पर दाया मितता को नरे लेक मिताया कैसे होगा मने का चाया सुने के इसे रभी बाल ने आ कईरे कवरे की वई आए यही पसी चमकी घेर लई गई गई आए यहा उजे तुरियो धने मही पाल में पसी घेर लई गई गई आए यहा आयको ये नहीं पुरसी बाया गवलों को दरबार बीच माच गया सोर सारे शेहर के बजार बीच गवों को छुटाओं कैसे फसी हमज आर बीच गवों को छुटाओं कैसे फसी हमज आर बीच आए गवों को छुटाओं कैसे कोई भी बल आनना गवों को छुटाओं कैसे कोई भी बल आनना हाई लड़का किवा माता के है दासी खड़ी शंग में लेवंगी रत्मान जाओ रणगुमी के रंग में कोण सारत्मान दासी किसके रता शंग में है प्रेहनल का नाम लिया यह बबाब अक्तावर की कविता है जिस योगी पुरुष की कविता जहां थे मेने लगातार पुहाना मजिश शेक्ष ने महावार्थ गाया वो भगवान के शमान वो कवी जो जितने भी कवी हुए इस दुनिया में शमाज को देखर के गए कुछ न कुछ शमाज उन करनी है क्या बात आद बहुत सिविया है प्रेहनल का नाम लिया लड़का शोच बारी करे रजबुतों की रण बहुमी में जाई के खुवारी करे ही जड़ा सनाम जिसकर किसकी शवारी करे ही जड़ा हनाम जिसका की तुन स्वारी करे जड़ा हनाम जिसकी शवारी करे हाह भोक शविया हाहा हा तू बाचले दीन त यालन वक कावर लाल लगवई या एरा पाचम की गेर लई गया बोल गवाता की जैर दुरियो धनमही पाल ने पस्चिम की घेर लई गया अब यहां कौन के गवालबाल आते हैं और आकर के बताते हैं उत्तर से के वहिया दुरियो धनमही पाल ने तारी गाहां के लिए अब शाप का बच्चा चाए छोटा हो चाए बड़ा हो लेकिन जैर उसमें जरूर होता है अब उत्तर कमार कहता है कि मैं गव तो छुटवा ले हूँ पर मेरे पर रत्वान को नियाज क्योंकि मेरे पिता सिरी और जितनी भी शेना थी वो उनके साथ गई शारे रती रत्वान तरकस तीर तमंचे भाले ले करके और सभी ओधा रतों को जोड़ जोड़ करके और तरकदेश के राजा सुसर्मा के साथ युद्ध करने के लिए चले गई अब लड़का की मा भी कन्ये सुने दोन्यू मा बेटो थोक में जूट बोलने रावा में उड़ाओं है क्यों जूट बोलता जोर के आवा थो और कन्ये कौन वो मातेश्वरी वो जग कल्यानी द्रोपती जो मैंने आपको बताया कि शैलंद्री के भेश में थी वो मातेश्वरी भी शुन रही थी अब मातेश्वरी शुन रही थी तो मातेश्वरी ने कहा के लड़के तुम मेरी एक बात शुनो के गवों को छुटावू कैसे अर पेरे पैरत्वान नही रणबहों मी मैं जाओं कैसे कोई भी बलवान नहीं कोई भी बलवान नहीं कोई भी बलवान नहीं अर ल्याउंगी रत्वान हो लड़का ल्याउंगी रत्वान हो लड़का तुझे गवों छुटाणी चैये हो छत्रा कुलका धर्म यही तुझे रीत निवानी चैये हो छत्रा मन का धर्म यही तुझे रीत निवानी चैये हो जवान बालक सुने से सुने लो तारली सुड़ाओ जिये तुम्हे यह पता उना चीए कि हम क्या थे और क्या है अब कौन कहा कि वो दास्ची कहती है क्यों उत्रे तुझे बात समझनी चीए अब उत्र कहता है और कौन कहा का रहने वाला अरे क्या करता है काम बता क्या करता है काम बता अरे अरजुन का रथवान रहा वो प्रेह लला है नाम बता क्या कहता है के ब्रेहनला का नाम सुना वो लड़का करे विचार सुनो अरे मरत ही दिनातर से बुरा हो कहती है सनशार सुनो अरे मरत ही दिनातर से बुरा है कहती है सनशार सुनो अब लड़के की माता ओदाज सी सुकर से तुम्हारे रहे से नहीं तरह सर कलम कर देती मेरा लड़का पहली बार रड़ छेत्र में जा और वो भी हीज़ डारत्वान लेकर के जा अरे लड़के की वह मात सुने उर दासी को धमकाया है अरे लाकी कर्ण क सुने मेरे फिर खोटा वचन सुनाया है अरे लाकी कर्ण क सुने मेरे फिर खोटा वचन सुनाया है बोल कर्सिन महलवान की ये दासी लड़का